आदर्ण ये प्रधान मंत्री जी, यहां उपस्थित सभी दलों के नेतागण, तथा मा की स्मिती में पधारे बंधुगण, आज आप यहां दल और विचारधारा की भिन्दता को छोड़कर, मेरी मा को शद्धांजली देने यहां आए, मैं बहुत आभारी हूँ. जीवन के भीषण से भीषण संग्राम में भी, मेरी मा संयमित थी, अनुशासित थी, मर्यादित थी. सरकारी पक्ष हो या विपक्ष, संसद की तेज तर्रार तक्रार के बाद, सेंट्रल हॉल के बटर टोस्ट, कॉफी और गपशप पे, वो अपने राजनेतिक विरोधियों को मोह कर, मित्रों में तबदील करने वाली मेरी मा थी. व्यक्तिकत रूप से, वो बहुत सरल थी, और बहुत ही सुलजी हुई शक्सियत थी. मेरे लिए तो वो प्रेम, समझदारी और सीख का भंडार थी. दुन्या में मेरी सबसे अच्छी दोस्त. शी वाज़ी बेस्ट फ्रेंड. उनकी 42 वर्ष की राजनेतिक तपस्या में, आप सभी का कभी न कभी किसी न किसी रूप में योगदान था. उसके लिए मैं आप सभी की शुक्र गुजार हूँ. प्रधान मंत्री जी, आपने व्यक्तिकत तोर पर मेरी मा को इतना आदर और सम्मान दिया. मेरे परिवार की संकत की घड़ी में, आप हमारे साथ ख़ड़े रहे, मैं आपकी रणी हूँ. भारतिय जनता पार्टी की शीतल चाया में, मेरी मा ने अपनी राजनेतिक सफर की पूर्ती करी. उनको पहचान देने वाली भारत ये जनता पार्टी की मैं तहेदल से शुक्र गुजार हूँ मंच पे बोलने वाले सभी वक्ताओं ने आज मेरी जोली इतनी अच्छी स्मृतियों से भर दी है कि आने वाला कठेन रास्ता मैं और मेरा परिवार आपकी दी हुई इन ही स्मृतियों के सहारे काटने का प्रयास करेगा कहते हैं कि दुख बाटने से घटता है और खुशी बाटने से बढ़ती है आप सभी यहां आज आए और हमारे हमारे परिवार का गम बाटा इसमें मैं अनुराधा पॉडवाल जी और उनके सहयोगी कलाकारों का भी तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आज उन्होंने अपनी गाईकी से ऐसा भक्ती और प्रीती का माहौल बांधा कि इस दुखत घड़ी में भी कुछ शण सुकून के हमें नसीब हुए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी से निवेदन है अपने स्थाम पे खड़े हो करके दो मिनिट का मौन धारड करके सद्धाजी लिए करके फिर अपने अपने स्थाम पे जाएंगे अपने अपने स्थाम पे खड़े हो करके दो मिनिट का झाल झाल